वड़ोधरा डिश्टिक एंड सैसन्स कॉट में बोगस कॉल लेटर के आदाय परप्यून की नौकरी के लिए बोगस कॉल लेटर के साथ नौकरी पर हाजर रहने के लिए कॉल लेटर इश्यू करने वाली वैसी नवसारी की महिला की आखिरकार गोतरी पूलिस द्वारा जरकार गोतरी पूलिस टिशन में शिकायत दर्ज करवाने के आधार पर महिला के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाते वए आखिरकार दोखा देरी करने वाली वैसी महिला की गिरफतारी की गई जहां पूलिस ने बोगस कॉल लेटर नकली आइकार तथा सिजटे फूटेज के आदार पर नवसारी की महिला दिविया अक्षे भाई पटे नामक महिला की गिरफतारी की है वरोद्रा जिल्ला अदालत के मुख्य जिल्ला ने आए दिस के आदेस अनुसार रजिश्टार ने गोतरी पूलिश टिसन में शिकायत दर्श करवाई थी जिसमें पिछली 18 डिसंबर को दो सक्सने वरोद्रा एडिशनल कौट में करमचारी यश परमार के नाम पर नौकरी पर हाजर होने के बारे में पत्र लेकर कौट में आये थे जो पत्र में रजिश्टार जनरल के होद्दा पर गलत और जूठी बौगर साइन किये गए थे जिस पर हाई कौट अफ गुजरात गांदिनगर का उल्लेक भी किया गया था और आश्ट्य चिन्खा उप्योग करने के साथ लेटर पेड़ भी बनाय गया था जिसके बाद बताय गया था कि यश परमार उनके समंधी होते है यश परमार ने कब और किस कौट में नौकरी पर हाजर होना है उसकी जांच के लिए आये थे रजिश्टार ने कॉल लेटर की जांच करते हुए वे बोगर सोने का पाया गया था जिसके बाद दोनों सक्स की पूछ ताच करने पर जानकारी मिली थी की नौकरी पर हाजर होने के लिए पत्र पोष्ट के जरिये मिला था जिसके बाद 22 मार्च को एक और वकिल रजिश्टार की चेंबर में पहुँचे थे और उनके साथ आये अन्य लोगों ने भी इसी प्रकार से नौकरी पर हाजर होने का पत्र पेश किया था जिसके आधर पर दीविया बेन पटेल नामक महिला का नाम का खुलासा हुआ था जहां आखिरकार CCTV फुटेज के आधा पर दोखा दड़ी करने वाली वैसी शातिर महिला नौसारी गोहिल हस्पताल वेजिटेबल मार्केट में रहती दीविया बेन नरिजबाई पटेल की गिरफतारी की गई है और उसके खिलाफ दोखा दड़ी सहीट की कलम को दर्ज करने के साथ कानुदन कारेवा ही जारी की है जायसी बाथी की दीविया पटेलने गवर्मेंट अफ गुजा दिश्टिक एंड शिविल कॉट वरोदरा थर्ड एडिशनल कॉट का बोगस आईकार तथा एक्टिवा और डिश्टिक एंड सैसन्स कॉट वरोदरा का स्टिकर का भी इस्तमाल किया था कौट संकुल के मुखे प्रविजद्वार के पास संग्नित गतिवी दिकर दिश्टिक एंड सेसन कौट के नाम पर नौकरी पर हाजर होने के लिए गलत और बोगस पत्र जारी कर लोगों को फसाने का ये महला काम करती है एनी जे गोतरी मेहिन कौट छे मिखे जिले नाया दिस स्रीडी कौट एमा रजिस्टरास तीचे थोड़क समझ पेला बे छोकराओ तेहां गड़ी आवेला और एमनी जोडे कौट ने इंदर पटावलानी नौकरी छे एवो कौल लेटर लेने आवेला और एमने नौकरी ये हा अचम्बो पाहमी गया के आवा पोईने ओ कोई इंटर्यू नथी लवाया तो आवा आवा कौल लेटर आजयो कही रित है एक कौल लेटरों खोटा हाता एक कौट ना ध्याने आवेला आता है एमनी विगत मेलवी और एमनी ध्यान दोर्यू के आ बोगस कौल लेटर छे एमन नंदर कौट पना बाबाते तपास मां हाती थोड़ी गणी विगत जे पुलिस जोड़े पना हती ये रिते आ वेक्ती ने लाईव पकडवा माटे कोशिश मां हाता एक दर्म्यान गई कालर नंदर कौट ना शापना ध्याने आये लूगे कौट कमपाउंड नी बहरना नंदर कौट पना शाप पहुंची जे ए छोगरी ने त्यां गड़ी रोकी एनी पूश परज करी एनने चेक करी तो एनी जोड़े थी जुदा जुदा डॉक्युमेंट्स ने बदू मणी आयलू गोती पुलिस टीशन नो संपर्थ करी अने जे छोगरी ये ती एनू नाम दिविया नरेश पटेल एने डिटेन करवा मा अवी अने एने पूश परज मा ध्याने आयलू के आ छोगरी ये जे भोग्बननार छोगराव वता ए लोकुने नोकरी आख कोट मा मली छे एवा बोगस पल लेटर वा आपेला आता ए बाबते नामदार कोट ना रजिस्टार गोधरी पूली स्टेशन मा फरियाद मोधाली छे गोधरी पूली स्टेशन ने आबाबते गुनो रजिस्टर करी आने आगवनी तपास शरू करी दिदी छे प्राथमीक तपास नी इंदर जे भोग्बननार धाता सिद्राज बाई अने मिहुल बाई ए बनने नी पन पूश पूश परज करी छे एमने पन होलखी बतावी छे का छोकरी है अमने आवा बोगस को लेटर वा पे लाहता अने जे छोकरी छे एनी पागते थोड़ी डिटेल मा पूश परज करी तो आज ये दिव्या नरेश पटेल छे एने अगावन नवसारी फास्टे कोट मां डोडे को पूश परज करी एने कोटनी प्रोसीजर नो आइडिया आए लेलो त्यारे एनो जे हस्पन छे एक थोड़ो समय पुर्थो पंदर विस दियोस पुर्थो पटावा तरीके रहे ला शे त्यार बाग एनी जोड़े अन्य कोई काम नहां तू अन्य त्यारे एना मगज मां नोकरी ना पत्र आपवानों शरू करेलू रकमो नानी एती इतले एना मगज में के कोई पुलीस परियाद थशे नहीं पन आजे अंते ए कोट पुलीस ना हाथ मा आवी गई छे अत्यारे गोधरी पुलीसे एने एरेस्ट करी छे एने आ बाबत नी वदूत अपास चालू छ हालनी तरीके दस जिटला इसम हो कि जिनी जोड़े आवा बोगस कॉल लेटर आपी इने पईसा लिदेला छे एवी बाबत तकास दर्में ध्याने आवी गे ली छे अने अजू पन आपना माध्यम्ती हमें लोकों ने कहिए छे कि आवा अनिया कोई पन शेत्रा आया होई तो गुदरी पोली स्टेशन न संपत करें